नमस्कार जूनियर्स, मेरा नाम है Aditya Sharma और आप देख रहे हैं Commerce Bhaiya. आज हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं हमारा BUSINESS ENVIRONMENT UNIT 1 को। सो ये है आप लोगों का BUSINESS ENVIRONMENT UNIT 1 PART-2। इस वीडियो को आप लोग पूरा देखना अच्छे से समझने के लिए। शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी प्रॉफिट और लॉस के। तो जूनियर्स, ये है हमारे आज के टॉपिक जिसके अंदर आप लोग पढ़ने वाले हैं आज environmental analysis, strategic management and इसके अलावा मैनेजिंग डाइवर्सिटी। तो ये तीन अलग-अलग टॉपिक्स आज मैं आप लोगों को करवाने वाला हूँ। आप लोगों को लग रहा होगा कि आज हमने बोर्ड पे कम टॉपिक्स लिखे हुए हैं, बट हाँ यही तीन टॉपिक्स आप लोगों के बहुत बड़े हैं, इस वजह से मैं इन तीन टॉपिक्स को इस वीडियो में कवर कर रहा हूँ और बचे हुए आप लोगों के दो से तीन टॉपिक्स हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम लोग हमारा एनवायरमेंटल एनालिसिस से। एनवायरमेंटल एनालिसिस की सबसे पहले हम लोग डिफाइन पढ़ने वाले हैं, जो कि कहती है process which examines all the components internal और external which has an influence on performance of organisation. इसकी डिफाइन आप लोगों से ये कहना चाहती है कि एक ऐसा प्रोसेस है जो कि एग्जामिन करता है सारे के सारे एलिमेंट्स को, सारे के सारे कंपोनेंट्स को, जो कि इंटरनल हो एक्सटर्नल हो फर्क नहीं पड़ता, सबको ही ये एग्जामिन करता है जिनका ऑर्गेनाइजेशन की परफॉर्मेंस पे इन्फ्लुएंस है। ठीक है, तो इससे आप लोगों को थोड़ा बहुत बेसिक समझ में आया होगा। बाकी हम लोग मेन बात करते हैं, जो मेन इसके अंदर आप लोगों को पॉइंट्स लिख के आने, अगर एनवायरमेंटल एनालिसिस का क्वेश्चन आता है तो आप लोग लिख के आएंगे, आप लिख के आएंगे वहाँ पे फैक्टर्स अफेक्टिंग। फैक्टर्स अफेक्टिंग क्या होते हैं भैया? फैक्टर्स अफेक्टिंग आप लोगों के छह होते हैं, जिसको हम लोग पेस्टल एनालिसिस भी बोलते हैं, इसको हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं। तो ये पेस्टल एनालिसिस आप लोगों का बोलता क्या है? ये बोलता है आप लोगों का पी, पी से होता है आप लोगों का पॉलिटिकल, फिर आता है आप लोगों का ई से इकोनॉमिक, फिर आता है आप लोगों का सोशल, फिर आता है टेक्नोलॉजिकल, लीगल, एनवायरमेंटल। ऐसे करके छह आप लोगों के अलग अलग फैक्टर्स हैं। मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था, हमने पहले लास्ट वीडियो में भी इसको पढ़ा था इसके बारे में कि ये कुछ ऐसे आप लोगों के फैक्टर्स होते हैं जो कि अफेक्ट करते हैं किसी भी बिजनेस को। एनवायरमेंटल एनालिसिस के अंदर आप लोग यही पढ़ते हैं कि ये जो अलग अलग छह फैक्टर्स हैं ये कैसे किसी भी बिजनेस को अफेक्ट करते हैं। जैसे कि आप लोगों का जो पॉलिटिकल हो गया, टेक्नोलॉजिकल हो गया, टेक्नोलॉजी के अंदर अगर मान लीजिए कोई चेंज आता है तो बिजनेसेस को कैसे अफेक्ट करता है, इसके अंदर हम लोग मेनली यही सब पढ़ते हैं। पॉलिटिकल के अंदर जैसे कि मान लीजिए किसी कंट्री के अंदर एक जो पॉलिटिकल गवर्नमेंट है वो स्टेबल नहीं है, तो उस गवर्नमेंट की वजह से कंपनीज का या फिर बिजनेसेस का कितना लॉस होता है या फिर क्या क्या चीज़ें होती हैं वो भी आप इसके अंदर पढ़ते हैं। या फिर अगर हम इकोनॉमिक की बात करें तो अगर मान लीजिए सरकार ने कोई नए लॉज ऐसे बनाए हैं या फिर कुछ ऐसी इकोनॉमिक पॉलिसीज़ बना दी गई हैं जो कि जैसे कि मान लीजिए इंडिया के अंदर 1991 के अंदर एक एलपीजी इकोनॉमिक पॉलिसी आई थी, आप लोगों की न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी जिसको हम बोलते हैं, अगर ऐसी कोई पॉलिसी लॉन्च कर दी जाती है तो उसके अंदर क्या क्या चीज़ें होती है, बिजनेस का क्या फ़ायदा है क्या लॉस है, उस पॉलिसी के अंदर तो बिजनेस को बहुत फ़ायदा मिला था, बट ऐसी अगर कोई पॉलिसी और आती है तो उसके अंदर बिजनेस को लॉस भी हो सकता है। लीगल एनवायरनमेंट आप लोगों का, जैसे कि मान लीजिए बाहर का जो लीगल एनवायरनमेंट रहता है कि जैसे सरकार ने कोई ऐसा लॉ बना दिया, फिर कोई ऐसा लॉ है जिसकी वजह से बिजनेसेस को बहुत ही प्रॉब्लम आ रही है। जैसे इंडिया 1991 से पहले किसी भी बिजनेस को इंडिया प्राइवेटाइज होने नहीं देता था, प्राइवेट कंपनीज को नहीं आने देता था, तो उस चीज़ को भी हम लोग लीगल के अंदर डाल सकते हैं। ऐसे एग्जाम्पल्स को आप लोगों को शो करना है, एग्जाम्पल्स के जरिए ही आप लोग इनको पूरा एक्सप्लेन करके आ पाएंगे। सोशल की अगर हम लोग बात करें तो सोशल के अंदर आ जाते हैं कि कुछ ऐसे आप लोगों के सोशल कल्चरल एनवायरनमेंट्स होते हैं, जैसे कि मान लीजिए किसी का रिलीजन हो गया, किसी के कास्ट के बेसिस पे हो गया, इन सब चीज़ों की वजह से भी बिजनेस की जो पूरी परफॉर्मेंस होती है, ग्रोथ, सर्वाइवल, ये सब चीज़ें अफेक्ट हो जाती हैं। एंड आप लोगों का एनवायरमेंटल आता है, एनवायरमेंटल मान लीजिए एकदम से कोई चेंज आ गया ग्लोबली, कोई नेचुरल चेंज आ गया, फिर मान लीजिए एकदम से फ्लड आ गई तो कुछ बिजनेसेस फ्लड की वजह से खराब हो जाते हैं कहीं पे, या फिर मान लीजिए अर्थक्वेक आया उस वजह से भी कुछ बिजनेसेस का लॉस हो जाता है, किसका किसी किसी का प्रॉफिट भी हो जाता है। ऑब्वियस सी बात है, कुछ बिजनेसेस फ्लड के टाइम पे या फिर ऐसे अर्थक्वेक या फिर नेचुरल कैलामिटीज़ के टाइम पे कुछ बिजनेस का फायदा भी होता है और कुछ बिजनेसेस का लॉस भी होता है। तो वो सब चीज़ें हैं, आप इसके अंदर वही सब लिख के आ सकते हैं, यही एग्जाम्पल्स आप लोग लिख सकते हैं एग्जाम के अंदर। अब देखते हैं हम लोग हमारा सेकंड टॉपिक जो कि है स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट। स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट आप लोगों से क्या बोलता है? कॉन्टिन्यूस प्लानिंग। सबसे पहले तो इसके अंदर हम लोग कॉन्टिन्यूस प्लानिंग करते हैं, लगातार प्लानिंग करते हैं।
मॉनिटरिंग, एनालिसिस एंड असेसमेंट। इसके अंदर हम मॉनिटरिंग भी करते हैं, एनालिसिस भी करते हैं और असेसमेंट भी करते हैं। किसका करते हैं? Of all that is necessary for an firm या फिर organisation to meet its goal and objective. मतलब एक कंपनी के लिए उसके ऑब्जेक्टिव्स या फिर उसके गोल्स को मीट करने के लिए जो भी चीज़ें हैं ना, उनको अच्छे से प्रॉपरली हम लोग कॉन्टिन्यूस प्लान करेंगे, मॉनिटर करेंगे, एनालाइज करेंगे, असेसमेंट करेंगे। इन सब चीज़ों के बाद जो हमारे पास एक चीज़ निकल के आती है तो उसको हम लोग फाइनल रिजल्ट बोल सकते हैं। बट मेनली इस पूरे प्रोसेस को आप लोग क्या बोलते हैं, इस पूरे प्रोसेस का नाम है आप लोग का स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट। एंड इस स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट आप लोगों की कुछ अलग अलग टाइप से हो सकती है। यहाँ पे मैंने आप लोगों के लिए एक शो भी कर रखा है, जैसे कि सबसे पहले स्वॉट एनालिसिस। स्वॉट एनालिसिस के बारे में आप लोगों ने ऑलरेडी पढ़ रखा होगा। स्वॉट एनालिसिस आप लोगों का क्या होता है, स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी और थ्रेट्स का आप लोगों का एक एनालिसिस होता है, जिसके अंदर हम लोग ऑर्गेनाइजेशन के स्ट्रेंथ को लिखते हैं, वीकनेस को लिखते हैं, अपॉर्चुनिटीज को लिखते हैं, थ्रेट्स को लिखते हैं, जिसके बेसिस पे एक ऑर्गेनाइजेशन की मैनेजमेंट जज कर पाती है कि उन लोगों को अपने किन किन चीज़ों पर काम करने की जरूरत है। जैसे कि स्ट्रेंथ को और इंप्रूव करने की जरूरत है, वीकनेसेस को सही करने की जरूरत है, अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब करने की जरूरत है, थ्रेट्स को अपने अपने एलिमिनेट करने की जरूरत है। तो इन सब चीज़ों को भी देखा जाता है। एक आप लोगों का ई टॉप एनालिसिस होता है, जिसके अंदर हम लोग थ्रेट्स और अपॉर्चुनिटीज़ को मेनली देखते हैं। फिर आता है आप लोगों का पेस्टल एनालिसिस। पेस्टल एनालिसिस के बारे में भी हम लोगों ने पढ़ा है। ये जो है आप लोगों का P E S T E L, इसमें जस्ट मैंने ऊपर नीचे लिख दिया लीगल और आप लोग का एनवायरमेंटल। पेस्टल एनालिसिस की फुल फॉर्म यही है, political, economic, social, technological, environmental and legal. तो इसके अंदर आप लोग इन्हीं छः एनवायरमेंट्स को एनालाइज करते हो, इन्हीं छः एनवायरमेंट्स को देखते हो। फिर आता है आप लोगों का एक क्वेस्ट एनालिसिस। भैया एक क्वेस्ट एनालिसिस क्या होता है? सो क्वेस्ट एनालिसिस होता है आप लोगों का क्विक एनवायरमेंटल स्कैनिंग टेक्निक, ठीक है। तो क्यू का, क्यू और यू का मतलब आप लोगों का क्विक एनवायरमेंटल स्कैनिंग टेक्निक, ऐसे करके क्वेस्ट एनालिसिस होता है, जिसके अंदर हम लोग एक बहुत ही क्विक एनालिसिस करते हैं एनवायरमेंट का। एंड इसके अलावा लास्ट आता है आप लोगों का बीसीजी मैट्रिक्स। ये बीसीजी मैट्रिक्स के अंदर तो आप लोगों की फुल फॉर्म मैं आप लोगों को यहाँ पे स्क्रीन पर लिख के दिखाई रहा हूँ, जो कि थोड़ी सी अलग सी है, ठीक है। तो बीसीजी मैट्रिक्स की फुल फॉर्म आप लोगों को मैं बता दी है, बट इसके अंदर आप लोग ना इस टेबल को एनालाइज करते हुए, जो आप लोगों को मैंने एक अजीब सा डब्बा जैसा बना रखा है ना, इसको आप एनालाइज करते हो। अब इस डब्बे के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, आप लोग थोड़ा सा जूम करते हैं आपकी स्क्रीन को तो आप लोगों को दिखेगा ध्यान से, या फिर मैं एक फोटो भी अलग से लगा दूंगा, जिसके अंदर आप लोग का एक स्टार होता है, एक क्वेश्चन मार्क होता है, कैश का होती है और डॉग होता है। ये चार अलग अलग चीज़ें इसके अंदर होती है। ऊपर की साइड पर हम लोग शेयर दिखाते हैं, शेयर हाई या फिर लो है, और लेफ्ट साइड पर हम लोग शो करते हैं ग्रोथ रेट। ग्रोथ रेट आप लोग का लो है या फिर हाई है। तो ऐसे करके हम लोग देखते हैं। स्टार के अंदर आप लोगों का ग्रोथ रेट और शेयर रेट दोनों ही हाई रहता है। क्वेश्चन मार्क के अंदर आप लोगों का ग्रोथ रेट जो होता है वो हाई होता है, लेकिन शेयर जो होता है मार्केट का वो बहुत ही लो होता है। कैश काउ के अंदर आप लोगों का जो मार्केट शेयर होता है वो हाई रहता है, लेकिन आपकी ग्रोथ रेट कम रहती है। और डॉग अगर किसी का आता है तो डॉग के अंदर आप लोगों का ना ही अच्छी ग्रोथ रेट है और ना ही अच्छा मार्केट शेयर है। तो ऐसे करके हम लोग कंपनीज को नाम देते हैं स्टार या फिर क्वेश्चन मार्क या फिर आप लोगों का कैश काउ या फिर डॉग, ऐसे करके कंपनीज को एनवायरमेंट एनालिसिस के अंदर फिर स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट के अंदर नाम दिए जाते हैं। तो ये आप लोगों के कुछ पांच टाइप्स हैं जिनको आप लोग एक्सप्लेन कर सकते हैं विद their flow charts या फिर डायग्राम्स, ऐसे करके आप लोग एक्सप्लेन कर सकते हैं, जिससे आप लोगों को बहुत ही अच्छे मार्क्स मिल सकते हैं क्वेश्चन के अंदर, अगर क्वेश्चन आता है स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट के ऊपर। अब आते हैं हमारे लास्ट टॉपिक के ऊपर, जो कि आप लोगों का मैनेजिंग डाइवर्सिटी। मैनेजिंग डाइवर्सिटी के अंदर यहाँ पे मैंने, वैसे तो मैनेजिंग डाइवर्सिटी मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था वीडियो के अंदर जब मैं इस टॉपिक को थोड़ा बहुत बता रहा था। तो मैनेजिंग डाइवर्सिटी क्या होता है, एक कंपनी के अंदर अलग अलग दस तरीके के लोग काम कर रहे होते हैं। वो दस तरीके के लोग अलग अलग जगहों से आते हैं, कोई किसी और स्टेट से आ रहा है, कोई किसी और कंट्री से आ रहा है। अगर अलग अलग कंट्रीज अलग अलग स्टेट्स के लोग काम करते हैं तो उनकी कम्युनिकेशन लैंग्वेज अलग होती है, वो लोग अलग अलग तरीके से बात करते हैं, उनका एक्सेंट अलग होता है, उनके रिलीजन बिलीव्स अलग होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती है जो कि मैटर करती है कंपनी के अंदर। तो उसको सही करने के लिए हमने यहाँ पे पाँच पॉइंट्स लिखे हुए हैं, फाइव स्टेप्स लिखे हुए हैं। सबसे पहला एम्फेसाइज कम्युनिकेशन। एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जितनी अच्छी बेस्ट कम्युनिकेशन होगी ना, जितनी अच्छी कम्युनिकेशन होती है, उतनी ही ऑर्गेनाइजेशन ग्रो कर सकती है। नेक्स्ट पॉइंट आता है आप लोगों का व्यू एज इंडिविजुअल्स। जितने भी लोग हैं वहाँ पे उन सभी को इंडिविजुअल की तरह देखना है, हर एक इंसान को इंडिविजुअल की तरह देखना है, जिससे उनकी ग्रोथ और भी अच्छी होगी। नेक्स्ट आप लोगों का encourage to work in group. उन लोगों को बोलना है, सभी एम्प्लॉयज़ को बोलना है कि भाई आप लोग ग्रुप में काम करिए, डायनेमिक ग्रुप्स बनाइए, डिफरेंट ग्रुप्स बनाइए और उनमें बैठ के काम करिए। ग्रुप्स में अगर काम होता है तो आप लोगों ने सुना होगा ऐसा बहुत बार कि ग्रुप्स में काम होने की वजह से मैनेजमेंट जो होती है वो बहुत ही अच्छे से होती है, लीडिंग जो होती है वो बहुत ही अच्छे से होती है और आप लोगों का वर्क एनालिसिस काफ़ी ज़्यादा अच्छे से होता है, सारा काम एक तरीके से अच्छे से हो जाता है। लास्ट आता आप लोगों का base decisions on objectives criteria. जो भी मेरे ऑब्जेक्टिव्स क्राइटेरिया हैं, जो भी कंपनी के ऑब्जेक्टिव्स हैं, उनके बेसिस पे हम लोग को डिसीजंस लेने चाहिए, उनके बेसिस पे हम लोग को ठीक से काम करना चाहिए। हमारा जो डिसीजन का एक तरीके से बेस होगा ना, या फिर हम लोग जो डिसीजन बना रहे होंगे उनको बनाना कैसे है, ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया को ध्यान में रख के बनाना है। और लास्ट आप लोग का बी ओपन माइंडेड। अगर एक किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर मैनेजिंग डाइवर्सिटी को सही करना है तो ऑब्वियस सी बात है कि एम्प्लॉयज़ को, मैनेजमेंट को ओपन माइंडेड रहना पड़ेगा। अगर वो लोग अपने जो थॉट्स हैं और अपने जो प्रोसेस हैं उनको रोकेंगे, थॉट प्रोसेस को रोकेंगे, तो उस वजह से हो सकता है कि कोई भी एम्प्लॉय नया होगा तो वो इनिशिएटिव नहीं लेगा, या फिर कोई अलग किसी जगह से एम्प्लॉय आ रखा है, मान लो सारे के सारे दिल्ली के हैं, बाकी एक एम्प्लॉय आ रखा है जो दूसरी स्टेट का है, तो ऐसे में क्या होता है कि जो भी अदर एम्प्लॉयज़ होंगे वो काम नहीं कर पाएंगे। सो I hope आप लोगों को समझ में आया होगा, आप लोग जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ये था आज का हमारा टॉपिक। ये तीन टॉपिक्स मैंने आज आप लोगों को कवर कराए हैं इस वीडियो के अंदर, एंड बाकी के तीन जो आप लोगों के टॉपिक्स बच रहे हैं वो हम लोग कवर करने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में। I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो इसको लाइक करो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।